नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। दोस्तों, Russia ने India से मदद की गुहार की है। कारण बड़ा सिंपल है, FATF की पिछले बैठक में Russia को FATF से निकाल दिया जाता है, उसकी सदस्यता रद्द कर दी जाती है। और उसके बाद अब ऐसा वेस्टर्न कंट्रीज साजिश रच रहे हैं, जैसा Russia का कहना है कि आने वाले दिनों में FATF के अंतर्गत Russia को black list या फिर grey list कंट्री डिक्लेयर कर दिया जाएगा। और Russia ने इसके, इसी को ध्यान में रखते हुए India से कहा है, देखिए आप वो देश हैं जिसके आवाज को FATF में बहुत ज्यादा तवज्जो दी जाती है। Your voice matters, FATF में आपको सब सम्मान करते हैं, आपको सुनते हैं। Russia ने India से नाराजगी भी जताई है। जब FATF में मेंबरशिप Russia की रद्द की गई थी तब आपने क्यों नहीं आवाज उठाया था उस वक्त? और अब वो India से कह रहे हैं कि अब जब FATF के अंतर्गत Russia को black list या grey list कंट्री डिक्लेयर किया जाएगा तब आप कुछ जरूर कीजिएगा। आप देख सकते हैं ये न्यूज एक्चुअली ब्रेक हुआ है दोस्तों ब्लूमबर्ग के अंदर। तो Russia ने India को पुश किया है कि आप हेल्प कीजिए, global financial isolation होने वाला है। Financial action task force की अगली मीटिंग में Russia के अगर आप देखें तो उसको black list हो सकता है कर दिया जाए नेक्स्ट मंथ। दोस्तों यहाँ पे Russia ने और भी कंसर्न्स रेज किए हैं। उन्होंने ये भी कहा है कि Russia को बचाना India के भी हित में है, क्योंकि बहुत सारे हमारे प्रोजेक्ट्स हैं जो कि अगर Russia FATF के अंदर black list हो जाएगा तो वो सब India Russia के बीच में जो defense डील्स हो रहे हैं, जो energy cooperation हो रहा है, international north south transportation corridor बन रहा है, वो सब का सब कहीं ना कहीं उससे प्रभावित होने वाला है। तो अब India क्या करेगा? आइए दोस्तों आज की क्लास में इसी पर चर्चा करते हैं। तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं, पर इससे पहले आगे बढ़े, upsc ias 2024 के लिए दोस्तों आपके लिए हम अग्निपथ बैच लेकर के आए हैं। केवल सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में सब्सक्रिप्शन मिल रही है। बस नौ दिन बचे हैं बैच स्टार्ट होने में, एक जून से बैच स्टार्ट हो रहा है। कोड क्या यूज करना है, K C one zero, K C ten. दोस्तों इस कीमत पे सात हजार नौ सौ निन्यानवे में आपको लाइव क्लास मिलने वाला है, जिसमें प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब की कवरेज होने वाली है। टेस्ट सीरीज मिल रहा है प्रीलिम्स के लिए भी, मेंस के लिए भी, मेंस मेंटरशिप है, इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम है। इसके सिवा बोध हिंदी बैच है, वो पंद्रह जुलाई से स्टार्ट होगा। सेम लाइक अग्निपथ बैच लेकिन हिंदी माध्यम में होगा। इसमें भी नौ सौ घंटे से अधिक की क्लास है। आप देख सकते हैं प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू का व्यापक कवरेज है। टेस्ट सीरीज है प्रीलिम्स के लिए भी, मेंस के लिए भी, और ये भी आपको केवल सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में मिल रही है। ये तब है जब आप कोड के सी टेन का इस्तेमाल करेंगे फॉर द प्राइस ड्रॉप. तो दोस्तों इशू क्या है? FATF जो कि एक inter-governmental organization है, जो कि स्टैंडर्ड सेट करता है कि जितने भी देश हैं दुनिया भर में वो किस प्रकार के अपने देश में लॉज बनाए सो that उनके लॉज में कोई कहीं से भी आप देखें तो लीकेजेस ना रहे, सो that उन लॉ को बेंड करके, लॉ को मोड़ के डर्टी मनी, टेरर फाइनेंसिंग इस प्रकार की चीजें हो सके उनके देश में। सिंपल शब्दों में कहूं तो आपके लॉज में देश में लूपहोल्स ना हो, टेररिज्म जैसी एक्टिविटी को फाइनेंस करने के लिए कहीं से भी कोई प्रक्रिया ना रहे, उसके लिए FATF क्या करती है, एक्शन लेती है।
अब ऐसा न्यूज आ रहा है कि FATF को Russia से तो सस्पेंड कर दिया गया था। FATF में 39 कंट्रीज हुआ करते थे, लेकिन Russia यूक्रेन वॉर के बाद आप देखें तो Russia को निकाल दिया गया, अब अड़तीस देश बचे हैं। पर इससे भी मन नहीं भरा है। अब यूक्रेन कह रहा है FATF के अंतर्गत Russia पे black list नहीं तो कम से कम grey list जरूर डिक्लेयर किया जाए Russia को। दोस्तों अगर FATF के अंदर Russia black list हो जाता है तो Russia North Korea, Iran, Myanmar जैसे देशों के साथ इंक्लूड हो जाएगा। और इसके साथ अगर आप देखें तो जो पुतिन की गवर्नमेंट है उस पर बहुत ज्यादा दबाव आने वाला है और उसकी रशियन इकोनॉमी अगर आप देखें तो ऑलरेडी फर्दर आइसोलेशन में चली जाएगी। एंड दोस्तों इतना ही नहीं, आपको ये भी कह देता हूं, अगर ये पास हो गया, Russia यदि black list हो जाता है तो जो रशियन बैंक्स के साथ लोग डील कर रहे हैं, अलग-अलग कंट्रीज हैं, इन्वेस्टमेंट हाउसेज हैं, पेमेंट प्रोसेसिंग कंपनीज हैं, उन सबको ड्यू डिलीजेंस करना पड़ेगा। यानी कि बहुत ज़्यादा आप देखें तो पेपर वर्क हो जाएगा, बहुत ज़्यादा उन पे भी रेगुलेटरी कंट्रोल आ जाएगा। इन शॉर्ट दोस्तों कई बार तो सैंक्शन भी लगाना पड़ जाता है इन देशों पे। तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि काउंटर मेजर्स डिप्लॉय करना पड़ेगा। FATF इस प्रकार से इन्वॉल्व होगी कि Russia के साथ कहीं ना कहीं इकोनॉमिक डीलिंग लगभग बंद हो जाएगी। दोस्तों यहां पे आपको बता देता हूं जो बहुत ज्यादा India Russia पे भी इसका प्रभाव पड़ेगा। सबसे पहले अगर आप देखें तो defence, energy, transportation sector है जो सबसे ज्यादा प्रभावित होगा यदि Russia black list हो जाता है तो। जो प्रोजेक्ट्स हैं जो सबसे ज्यादा प्रभावित होने वाले हैं, Russia ने खुद वार्न किया है India को, ऐसे डॉक्यूमेंट्स लीक हुए हैं एज पर ब्लूमबर्ग। तो उन डॉक्यूमेंट्स में Russia ने India को कहा है कि जो रॉसनेफ्ट और नायरा के बीच में कोऑपरेशन चल रहा है, दोनों ऑयल जाइंट हैं, वो भी कहीं ना कहीं बंद हो जाएगा। नायरा आपको मालूम ही होगा, पेट्रोल पंप्स वगैरह आपने देखे होंगे भारत में काफी जगह दिखते हैं। तो ये कोऑपरेशन बंद हो जाएगा। नायरा का रिफाइनरी है भारत में, वो सब कहीं ना कहीं बंद हो जाएगा, वो कोऑपरेशन लिमिट हो जाएगा। इसके सिवा जो रशियन वेपन्स India तक पहुंच रहे हैं, defence सेक्टर में जो टेक्निकल कोऑपरेशन हो रहा है वो प्रभावित होगा। रशियन प्रपोजल है दोस्तों नए जॉइंट एविएशन प्रोजेक्ट्स को लेकर, जो एरो India 2023 में Russia ने कहा था हम जॉइंट एविएशन प्रोजेक्ट्स लेकर के भारत के साथ चलना चाह रहे हैं, वो प्रभावित हो जाएगा। इसके सिवा कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट है दोस्तों, उसमें जो कोऑपरेशन हो रहा है टेक्नोलॉजी को लेकर, फिजन रिएक्टर, energy cooperation, ये भी प्रभावित होगा। इसके सिवा international north south transportation corridor, जो कि India से ईरान होता हुआ Russia तक transportation कॉरिडोर है, वो अगर आप देखें तो उसमें ऑलरेडी एक आप देखें तो अग्रीमेंट हो रखा है। India के साइड से कॉन्कॉर्ड है, container corporation of India limited, और Russia के साइड से Russian railways logistics, RZD logistics है। तो इनके बीच में जो जो कोऑपरेशन अग्रीमेंट हुआ है वो भी कैंसिल हो जाएगा और INSTC भी प्रभावित तो हो जाएगी। दोस्तों Russia India को क्यों अर्ज कर रहा है? दोस्तों अब तक अगर आप देखें तो यूएस और उसके अलाइज बहुत प्रयास कर रहे हैं कि कैसे भी रशियन इकोनॉमी को साइडलाइन किया जाए। Already Russia world's most sanctioned economy है, लेकिन Russia को कुशन मिला हुआ है। कैसे? दो देशों का, एक तरफ चाइना है, दूसरी तरफ India है, दोनों ही Russia के साथ ट्रेड सामान्य बना के रखे हैं और रादर और ज्यादा कर रहे हैं। तो जो रशियन इकोनॉमी को कहीं ना कहीं जो प्रयास किया जा रहा था कि इसको मार्जिनलाइज किया जाए, साइडलाइन किया जाए, वो ये दो देश होने नहीं दे रहे हैं। पर यदि FATF ने इसे black list कर दिया तो बहुत डिफिकल्टीज हो जाएंगी, फिर India चाइना दोनों कुछ ज्यादा कर नहीं पाएंगे। पर अब सवाल उठता है, Russia ने India से क्या कहा है? दोस्तों अगर आप देखें तो FATF में इतने सारे देश हैं, मुख्यतः आप देखें तो इसमें पश्चिमी देश हैं, लेकिन एक रशियन अलाई की बात करें तो यहाँ पे आपको एक India दिखेगा। इसके सिवा आप देखें तो एक तुर्की दिखता है, तुर्की। इसके सिवा आप देखें तो आपको अन्य कोई चाइना दिखेगा और बाकी कोई ब्राजील दिख सकता है, तो ब्रिक्स के कंट्रीज हैं। इसके सिवा आप लार्जली देखें तो ये सब के सब वेस्टर्न कंट्रीज हैं। तो अब ये रशियन फेडरेशन में आप स्टार मार्क देख रहे हैं क्योंकि अब इसको कैंसिल कर दिया गया है। तो यही देश हैं जो Russia को कहीं ना कहीं FATF में black list या grey list में जाने से बचा सकते हैं। तो उसमें India बहुत मेजर पार्टनर है क्योंकि FATF में India बहुत ज्यादा साख रखता है। Russia ने खुद कहा है, जो डॉक्यूमेंट लीक हुआ है ब्लूमबर्ग के द्वारा, उसमें Russia ने India को कहा है कि जब मई में FATF में Russia को निकाल दिया, बहुत regrettable है, आपने कुछ किया नहीं। डिस्पाइट द फैक्ट आप FATF में special credibility होल्ड करते हैं, दुनिया आपके बात पे भरोसा करती है, फिर भी आपने कुछ नहीं किया। लेकिन अब Russia suspension तक आपने कुछ नहीं किया, लेकिन अब जब Russia को, को black list या फिर grey list डिक्लेयर कर दिया जाएगा तो वो ना होने दे, उसके लिए आपको कुछ करना होगा, ऐसा Russia ने कहा है। क्योंकि ये सिर्फ आपके ही, मेरे हित में नहीं, भारत के भी हित में है। ये उनका कम्युनिकेशन रहा है as per the leaked documents. दोस्तों FATF क्या है आपको बस मैं ऊपर से बता देता हूं, आपको पीडीएफ मिल जाएगा, आप डाउनलोड कर सकते हैं, तो आप पढ़ लीजिएगा। FATF दोस्तों बस आपको इतना बता देता हूं, anti money laundering terror financing के लिए एक इंटरनेशनल वॉचडॉग है जिसकी स्थापना G-7 समिट 1989 में पेरिस में हुई थी। करता क्या है, ग्लोबल फाइनेंसिंग सिस्टम में जो लूपहोल्स हैं with respect to money laundering उसको प्लग करता है। तो दोस्तों इसकी मीटिंग जो होती है उसको प्लीनरी कहते हैं और साल में करीबन 3 बार इसकी मीटिंग होती है। और उसमें अगर आप देखें तो ये लोग क्या करते हैं कि हर बार रिव्यू करते हैं क्या इंटरनेशनल लॉज चल रहे हैं और नया नया लिस्ट निकालते रहते हैं। grey list कंट्री कौन, black list कंट्री कौन। grey list कंट्री को कहा जाता है ज्यूरिसडिक्शंस अंडर इंक्रीज्ड मॉनिटरिंग। यदि ये सारे देश अगर आप देखें तो FATF में grey list में है। एक बार आपको मैं जल्दी से दिखा देता हूं, अल्बानिया, बारबाडोस, बुर्किना फासो आप देख सकते हैं, इस प्रकार से बड़ा सा लिस्ट है। ये सब अगर आप देखें तो grey list कंट्रीज हैं। तुर्की खुद grey list में, इसलिए Russia को बहुत ज़्यादा उससे उम्मीद है नहीं। तो वो साउथ अफ्रीका भी अगर आप देखें तो grey list में है। तो मिला जुला के उसके पास India और चाइना ही हैं जो FATF में उसे बचा सकते हैं। इसके सिवा अगर आप देखें तो इसमें तेईस देश हैं जो कि इस वक्त grey list में। एक बार कोई कंट्री grey list हो जाती है तो मेंबर्स को FATF यही कहती है कि आप ध्यान रखिए, है ना, कुछ रिस्क हो सकता है, वो कंसिडर कर लीजिए, लेकिन हम ये नहीं कहेंगे कि अभी आप जो उस देश के साथ ट्रेड वगैरह कर रहे हैं, जो फाइनेंशियल सिस्टम्स का इंटरलिंकेज है, उसके लिए ड्यू डिलीजेंस करें, वो अभी हिदायत नहीं दी जाती है। यदि किसी देश को black list कर दिया गया, high risk jurisdiction subject to call for action कह दिया गया, तो कॉल फॉर एक्शन है, यानी उस कंट्री पे हो सकता है कई बार तो सैंक्शन लग जाता है। इसके सिवा जो भी कंट्रीज उन देशों के साथ डील करती है उनको प्रॉपर बुक कीपिंग करनी होती है, बहुत सारी चीजें होती हैं, रेगुलेटरी क्लियरेंसेस चाहिए होता है उनसे उनके साथ डील करने के लिए। तो अदरवाइज जो देश उनके साथ डील करेंगे वो भी इसी लिस्ट में आ जाएंगे कि हाँ आप टेरर सपोर्ट करने वाले देश को सपोर्ट कर रहे हो, आप उसके साथ काम कर रहे हो, उसको फाइनेंस कर रहे हो, यानी वो जो टेरर फाइनेंसिंग कर रहा है उसमें आपका पैसा जा रहा है, तो आप भी टेरर फाइनेंसिंग कर रहे हो। तो एक प्रकार का इंटरनेशनल आइसोलेशन हो जाता है। इस वक्त नॉर्थ कोरिया, म्यांमार और ईरान है जो कि FATF में black list में है, और Russia इसी से डर रहा है कि वो इसमें ना जाए। दोस्तों आज का सवाल है, FATF जुलाई 1989 में स्थापित किया गया था, किस समिट के अंदर? G7, G20, BRICS या फिर यूएन? अपना आंसर कमेंट में जरूर बताइएगा। जो प्रॉपर डेफिनेशन के साथ आंसर देगा उसको मैं एक हार्ट दे के जाऊंगा, सो that सभी को वो आंसर दिख जाए। दोस्तों इसका पीडीएफ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके सिवा कोई भी सवाल है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फॉर्म है उसको फिलअप कर दें। एंड वापस याद दिलाना चाहूंगा, बस नौ दिन बचे हैं। सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपए में कंप्लीट कवरेज है, क्लासेस हो रही हैं प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू की, चालीस टेस्ट प्रीलिम्स के हैं, दस टेस्ट मेंस के हैं, मेंस मेंटरशिप है, इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम है। आप चाहें तो हिंदी में भी पढ़ सकते हैं और हिंदी में बोध बैच लेकर के आए, पंद्रह जुलाई से स्टार्ट हो रहा है। Last minute tips and tricks दोस्तों छब्बीस मई आठ पीएम को क्लास होगी, हमसे जरूर जुड़िएगा। अट्ठाईस मई को दोस्तों हम फर्स्ट रिएक्शन लेकर के आएंगे सुबह दिन में साढ़े बारह बजे, वो भी जरूर देखिएगा। Cut off and 2023 trend क्या होगा वो भी प्रेडिक्शन करेंगे। इसके सिवा पेपर एनालिसिस होने वाला है कंप्लीट जीएस का अट्ठाईस मई को शाम साढ़े छह बजे। इसके सिवा दोस्तों आप चाहें तो सिर्फ प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज भी ले सकते हैं, ये ऑनलाइन टेस्ट सीरीज है, दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आपको मिल रही है। आप चाहें तो मेंस टेस्ट सीरीज भी ले सकते हैं दो हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में। हमारी टीम है, इनके साथ आप पढ़ेंगे, बहुत ही एक्सपीरियंस टीम है। बोध हिंदी बैच है, पंद्रह जुलाई से स्टार्ट है। Use the code K C one zero for the price drop seven triple nine rupees. इसके सिवा पर्सपेक्टिव सीरीज देखें और हमें समय हमारे सारे के सारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर ज़रूर फॉलो करें।